fireman अर्थात खतरों का खिलाड़ी। इस संबंध में मेरे एक साथी हैं जो fireman हैं, मुकेश जी, उनका एक डायलॉग मुझे याद आ रहा है, जब सबकी चलती बंद हो जाती है तो अपनी शुरू होती है। ऐसा कुछ डायलॉग उन्होंने बोला था fireman के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मैं Ramlal Prasad मौर्य उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर, जिसमें मैं आपसे बात करने वाला हूँ आज fireman से संबंधित। आज हम बात करेंगे fireman के बारे में समस्त बातें, जिसमें आपको उसके योग्यता, उसके सीट, कितना सिलेक्शन होना है, महिलाओं के लिए क्या है सिलेबस उसका, अभी क्या करना है, लॉकडाउन में क्या करना है आपको, उसके एग्ज़ाम डेट, उसके एडमिट कार्ड से संबंधित मैं सारी बातें करूँगा। इस बीच आप पूरा वीडियो देखेंगे, मैं आपसे यही उम्मीद करता हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं fireman. तो सबसे पहले जान लें कि fireman होता क्या है। तो fireman जिसे हिंदी में अग्निक बोलते हैं, परंतु हम इसे फायर फाइटर, जिसे अग्निक योद्धा, अग्निक योद्धा कहा जाता है। मेरे नज़र में तो निश्चित तौर पे अग्निक योद्धा ही है fireman, जिसे राह चलते हम नमन करना चाहते हैं, जिसे सैल्यूट करना चाहते हैं। आपके मन में भी कई बार आता होगा कि ये आखिर काम कैसे करते हैं इतनी व्यस्तताओं में, जब सबकी विद्या, सबकी बुद्धि विवेक जब काम करना बंद कर देता है, उस समय इनका काम शुरू होता है। यही fireman है जिसकी परीक्षा होने वाली है, आप फॉर्म भी भरे होंगे। तो आइए बात करते हैं fireman जिसकी सीट की संख्या 2380 है। आपको पता होगा 2380 है और फॉर्म फिलअप हो गया है। अभी कुछ दिन पहले ही नोटिस था जिसमें चर्चा थी इसका पाँच गुना 2380 सीट है, जिसका पाँच गुना ग्यारह हज़ार नौ सौ है लोगों को फिजिकल के लिए भेजा जाएगा। मतलब अभी जो एग्ज़ाम होगा उसमें से उसका पाँच गुना सेलेक्ट किए जाएंगे जिन्हें फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। मतलब सिलेक्शन पाँच गुना हुआ। तो कहने का ये है कि एक चीज़ इसमें महिला के लिए जो आवश्यक बात मुझे लगा कि आपसे शेयर करनी चाहिए, जो भी लड़कियां इस फॉर्म फिलअप की है fireman का, तो अपना वेट ज़रूर देख लें एक बार। क्योंकि अभी जो गाइडलाइन आया है अभी का विज्ञापन में कि महिलाओं के वेट से संबंधित कि वेट 48 केजी से कम नहीं होना चाहिए, उससे ऊपर होना चाहिए। तो इस बारे में आप एक बार देख लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा।
fireman बहुत अच्छा सर्विस है उनके लिए जो आगे कुछ करना चाहते हैं। जैसे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपनी नौकरी शुरुआत में चाहते हैं कि कोई ना कोई नौकरी कर लिया जाए और उसके बाद फिर पढ़ाई अपना अपना स्टडी जारी रखें। तो उसके लिए, वैसे लोगों के लिए fireman एक बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है, एक अवसर है। इसका सिलेबस क्या है, सिलेबस के बारे में भी जान लेना ज़रूरी है। इसका सिलेबस वही है जो बिहार पुलिस कांस्टेबल का सिलेबस है। तो बिहार पुलिस कांस्टेबल का सिलेबस तो आपको पता ही होगा, पहले जो ट्वेल्थ तक पूछा जाता था और अब नए विज्ञापन में कर दिया गया है कि अब टेंथ तक ही मतलब बेस होगा, टेंथ तक ही सवाल पूछे जाएंगे। क्योंकि कई बार मैथ्स के सवाल भी देखे गए थे कि एलेवेंथ ट्वेल्थ के भी मैथ्स देखे गए थे, तो अब ये स्पष्ट कर दिया गया है कि टेंथ लेवल तक का ही प्रश्न रखा जाएगा। परीक्षा तिथि के बारे में तो आपको आ, कई सोर्स से पता चल गया होगा कि छः जून को है, लेकिन इसकी संभावना मुझे नहीं लगता कि हो पाएगा, क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे कि बिहार में पाँच से पंद्रह मई तक लॉकडाउन लगा दिया गया है। पटना हाईकोर्ट का ये निर्देश ही था कि जितना जल्दी हो लॉकडाउन लगाया जाए, लोगों को मरने से बचाया जाए। तो सरकार भी संवेदनशील है, तो इसको लेके लॉकडाउन लगा दिया गया है। तो संभावना यही है कि छः जून को जो डेट दिया गया है, इस डेट पर एग्ज़ाम नहीं हो, क्योंकि नया डेट हमको लगता है कि आएगा, क्योंकि ऐसे परिस्थिति में जब कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल, कोविड नाइन्टीन ये विकराल रूप लेते जा रहा है, सिर्फ बिहार में नहीं भारत के अलग अलग कोनों में भी ये विकराल रूप लेते जा रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में एग्ज़ाम हो पाना थोड़ा सा टफ महसूस होता है। लेकिन आपको क्या करना है, मान लीजिए कि एडमिट कार्ड के बाद जो जो हो गई कि एडमिट कार्ड तो अभी शायद ही जारी करे, चूँकि एग्ज़ाम नहीं होगा तो एडमिट कार्ड नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, ये आपदा है तो इस आपदा को अवसर में कैसे बदला जाए, इस बारे में सोच लिया जाए, इस बारे में एक बार विचार कर लिया जाए। तो अभी मेरे समझ से अगर मेरा व्यू पूछेंगे आप कि इस कैसे हम इसको अवसर में बदल दें, तो मेरे समझ से आपको करना चाहिए कि सबसे ज़्यादा समय अभी स्टडी पर देना चाहिए। आपको फिज़िकल के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बिहार के जो भी एग्ज़ाम है आप देख रहे हैं कि जिस हिसाब से कटअप बढ़ते जा रहा है, कटअप हाई जा रहा है, तो उस हिसाब से आपको ज़्यादा समय स्टडी पे देना चाहिए। तो मेरे समझ से पहला ये कि आपको स्टडी पे ज़्यादा समय देना चाहिए। एक बेसिक बुक आप तय कर लीजिए, एक बेसिक बुक तय कर लीजिए और उसको आप उसका अध्ययन करिए और एक ऑब्जेक्टिव बुक के साथ आप प्रैक्टिस करिए, ज़्यादा बेहतर होगा। और अभी तो लॉकडाउन है तो फिजिकल एक्टिविटी के बारे में ज़्यादा इसलिए नहीं सोचना है कि बाहर तो आप जा नहीं सकते हैं, तो आप घर पे ही अगर थोड़ा बहुत पॉसिबल हो तो आप घर पे ही फिजिकल एक्टिविटी कीजिए और बाकी इसको छोड़ दीजिए कि एग्ज़ाम कब लेगा। आप अपनी तैयारी दुरुस्त करिए और प्रश्न पत्र कैसा भी हो आप चीर देंगे, फाड़ देंगे, आप हंड्रेड परसेंट बेहतर करेंगे जब आपकी तैयारी बेहतर होगी। आप सभी प्रश्नों का जवाब जरूर दे देंगे, क्योंकि सौ प्रश्न होते हैं, आ, प्रश्न उसमें पंद्रह बीस प्रश्न तो ऐसे होते ही हैं कि आ, सारे लोगों के लिए टफ होता है। तो आप प्रयास करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट लें, अस्सी प्लस हो तो ज़्यादा बेहतर है। कम से कम प्रश्न छोड़ने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि इसमें निगेटिव मार्क्स नहीं है। तो इसलिए अभी पूरा समय फोकस्ड, पूरा अपना फोकस स्टडी पे कीजिए। अब बाकी जो आपका क्यूरीज है, जो सवाल है, आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Jai hind.